इंडियन प्रेमेर लीग का 11 वा संसकरन 7 अपरेल से मुंबई के वानखेडे स्टेडियम में शुरू होने जा रहा है। चलिए जानते है आईपियल सीजन 1 से अब तक कौन कौन सी टीम इस प्रोफी को जीतने में कामियाब रही। आईपियल सीजन एक राजस्थान रोयल्स शेन वॉन के कप्तानी में राजस्थान रोयल्स ने ओपनिंग सीजन जीतने में काम्यावी पाई थी पताते राजस्थान ने चन्ने सुपर किंग्स को हरा कर इस कब को पाया था आईपियल सीजन दो डेकन चार्जर्स IPL का दूसरा सीजन एडम गिलक्रिष्ट के नेतरुत्व में डेकन चार्जर्स ने अनिल कुमले के नेतरुत्व वाली RCB को बैंगलूरू में महज 6 रोनों से हरा कर जीता था IPL सीजन 3 चन्नेई सूपर किंग्स महंदर सिंग धोनी के नेतरुत्व में चन्नेई सूपर किंग्स ने सचिन तेंदुलकर की मुंबई इंडियन्स को 22 रनों से हरा कर पहली बार IPL का खिताब जीता IPL सीजन 4 चन्नेई सूपर किंग्स चेने सूपर किंग्स ने लगातार दूसरे साल ये खिताब जीता उन्होंने फाइनल मैच में आरसीवी को 58 रनों सहराया कौतम गंभीर के नेतरुत में केके आर ने पहली बार आईपियल खिताब अपने नाम किया फाइनल में चेने सूपर किंग्स के जीत की हैट्रिक बनाने के ख्वाप को गंभीर ने चकना चूर कर दिया रोहिच शर्मा की कप्तानी में मुंभी इंडियन्स इस साल अपना पहला खिताब जीती उन्होंने धोनी के नेतरुत वाली चेने सूपर किंग्स को 23 रनों से पराजित करके ये टाइटल हासिल किया महंदर सिंग धोनी के बाद दो बार आईपियल जीतने वाले गौतम गंभीर दूसरे कप्तान बने उन्होंने फाइनल में बैंगलूरू में 200 रनों का पीछा करते हुए जीत हासिल की केके आर के दुबारा खिताब जीतने के बाद इस साल मुंभी इंडियन्स ने दूसरी बार आईपियल टाइटल जीता आईपियल सीजन नौ सन्राइजर्स हैदरबाद डेविड वार्नर के कप्तानी में इस साल हैदरबाद आईपियल की चैंपियन टीम बन कर उभरी आईपियल सीजन 10 मुंभई इंडियन्स रोईद शर्मा की कप्तानी में मुंभई इंडियन्स ने एक बार फिर आईपियल का खिताब अपने नाम किया बता दे इस जीत के साथ ही मुंभई पहली टीम भी बन गई जिसके नाम आईपियल के तीन किताब है